नमस्कार आप देख रहें ठीना यवाज मैं हूँ रिदी शर्मा आपके साथ चली शिरुआत करते हैं महारो राजिस्तान की राजिस्तान की कुछ खबरों के साथ सिरोही के पिंडवाडा में रिश्वत के आरोप में गिरिफतार पिंडवाडा तहसीलदार कलपेश जैन और भावरी के रेविन्यू इंस्पेक्टर परबच सिंग राजपूत को एक दिन की रिमान पर भेज दिया गया है एसीबी यानि की एंटी करॉप्शन ब्योरो पाली ने शुक्रवार को यहां एसीबी की विशेश अदालत में दोनों को पेश किया शनिवार को फिर पेश किया जाएगा अब तक एसीबी की जाच में सामने आया है कि बालोत्रा के मूल निवासी तहसिलदार कलपेश जैन परिवार के साथ पिंडवारा में ही रहता है उसने बालोत्रा स्थित अपना मकान किराय पर दे रखा है जबकि बालोत्रा में ही एक बुखन भी ले रखा है उसने अपने व अपनी पत्नी के नाम से कई बैंकों में 16 से अधिक खाते हैं इन सभी बैंक खातों को एसीबी ने फ्रीज करवा दिया है देखने में ज़्यादा मज़ा है वीडियो देखें और डेली अंट प्रदेश में एसीबी एंटिकरप्शिन ब्योरो की ताबर तोड कारवाई के बीच जैपूर के जवाहर नगर में हैरान कर देने वाली लूट की वारदात हुई फिल्मी स्पेशल 26 के अंदाज में हुई इस लूट में एक घर में शुक्रवार दोपहर साड़े बारा बजे एसीबी अफसर बन कर गुसे तीन बदमाश एक फाइनसर दीपक शर्मा के घर से 23 लाग रुपे लेकर फ्रारार हो गए घर पर फाइनसर का 20 साल का बेटा विधित अकेला था बदमाशो ने उसे एसीबी का आईकार दिखाया और लूट को अंजाम दिया दीपक ने यह राशी एक मकान खरीदने के लिए घर में रखी थी इस लूट का खुलासा करने के लिए पुलिस ने 2 किलो मीटर तक के इलाके में सीची टीवी की फूटेज को खंगाला है शनिवार सुभे से 100 से ज्यादा पुलिस वाले सीची टीवी की फूटेज चेक कर चुके हैं 12 के आखा खेड़ी गाव में अवैद संबंदों के चलते पती ने प्रेमी और उसकी सहीयोगी के साथ मिलकर पती की तलवार और कुलहाडी मारकर हत्या कर दी वारदात के बाद आरोपी पती अपने कमरे में जाकर आराम से सो गया शुक्रवार को हुई इस घटना का पुलिस ने तीन घंटे में ही खुलासा कर दिया मामले में मृतक की पतनी उसके प्रेमी और सहीयोगी को गरफतार कर लिया गया शनिवार को तीनों आरोपी को कोट में पेश किया जाएगा आरोपी से हत्या में इस्तमाल हत्यार और रसी बरामत किया गया मृतक MPK गुना जिले के फतहगर के सरकारी स्कूल में सिक्षक था जो छुट्टी होने के चलते गाउं आया था देश के सभी राज्यों उत्तरपरदेश, मद्देपरदेश, बिहार, उत्राखन, हरियाना, पंजाब, जारखन, पच्छिम बंगाल, दिल्ली में राज्य परभारी की आवशक्ता है योग्य व्यक्ति अपना बायो डेटा, इमेल या वाट्सप करे हमारा इमेल पता है editor.tniawaz at the red gmail.com हमारा वाट्सप नमबर है 7610-866-001 TNI आवाज, आपकी आवाज के साथ लेक सिटी में कोरोना बेकाबू हो गया है उदैपूर स्थित भारती प्रबंधन संस्थान यानि की IIM में कोरोना के 29 नई संक्रमित मरीज मिले हैं इसके बाद जीला प्रसाशन ने IIM केंपस में कर्फ्यू लगा दिया है यह 8 अप्रेल तक लागू रहेगा शुकरवार देरात IIM उदैपूर के 27 चातर और दो करमचारी कोरोना संक्रमित मिले थे इसके साथ ही उदैपूर के जाडौल में बीते 24 घंटों में कोरोना के 33 नई संक्रमित मरीज आने के बाद जीला प्रसाशन ने कर्फ्यू लगा दिया है गिर्वा उपखंड अधिकारी सौम्या जहा ने बताया कि बढ़ते संक्रमन को रोकने के लिए IIM परिसर में कर्फ्यू लागू किया गया है ताकि ग्रामिन अंचल में बढ़ते संक्रमन को फैलने से रोका जा सके स्पेशल ओफर अगर आप अपने व्यापार या अपनी पहचान को आमजन तक पहुचाना चाहते हैं तो हमें दीजे विग्यापिन जो की डिजिटल प्लाटफॉर्म के माध्यम से पहुचेगा 70 करोड लोगों तक जी हाँ वो भी मात्र 1100 रुपे में वीडियो और 501 रुपे में स्क्रॉल विग्यापिन जो की दिखाया जाएगा दो दिनों तक होली का दहन 28 मार्च 2021 और रंगोचसा 29 मार्च 2021 को आप हमें टोल फ्री नंबर 1800042003999 पर कॉल भी कर सकते हैं साथ ही हमें इमेल करने के लिए आप editor.tniawaz.gmail.com पर जा सकते हैं आप हमें WhatsApp भी 7610866001 पर कर सकते हैं तो इंतजार किस बात का अभी वुक कराएं अपना विग्यापिन आपकी आवाज के साथ TNI आवाज राजस्थान लोग सेवा आयोग ने 4 अप्रेल से होने वाली असिस्टेंट प्रोफेसर परिक्षा 2020 को स्थगित कर दिया आयोग ने शनिवार को सम्मंध में आदेश जारी कर दिये हैं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानि की EWS को आरक्षन के तहट आयू सीमा और शुल्क समंधी रियायते देने के लिए आयोग ने परिक्षा स्थगत की गई है आयोग की संयुक्त सचीव नीतु यादव ने बताया की कार्मिक विभाग आदेश मिला है इसमें EWS वर्ग के अभ्यार्थियों को आयू सीमा एवं आवेदन शुल्क समंधी चूट दी जानी है इसलिए आयोग ने 4 से 11 अप्रेल और 28 अप्रेल से 2 माई के बीच आयोजित होने वाली असिस्टिन्ट प्रोफेसर कॉलेज सिक्षा विभाग प्रतियोगी परिक्षा 2020 थगित कर दी है नए अपडेट्स हर मिनिट अन डेली हंट श्री माधोपूर के अर्निया में कोरोना वैक्सिनेशन के बाद एक बुजूर्ग की मौत का मामला तूल पकटता नजर आ रहा है मौत के बाद सही परिजन और ग्रामिन धरने पर बैठे है सुबह से जाम लगा रखा है उनकी मांग है कि कलेक्टर अर्निया CHEC पर आएं ग्रामिनों की मांग है कि मुआवजे के तौर पर 50 लाक रुपए और एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी जाए धने को देखते हुए मौके पर RPS, ओम प्रकाश, ठाना अधिकारी दातर सिंग, मै जापता तैनात, तहसलदार, महिपाल सिंग, रजावत, CEO, बनवारिलाल, ध्याल, मौजूद रहें अतादे की कल शाम शुक्रवार को अन्या केंद्र में मृतक रामेश्वर ने कोरोना वाक्सीनेशन लगवाया था, टीका लगवाते ही रामेश्वर की तबित खराब हो गई, जैपुर ले जाते समय रास्ते में उन्होंने दम तोड़ दिया था अगर आप अपने व्यापार ये अपनी पहचान को आमजन तक पहुचाना चाहते हैं, तो हमें दीजे विज्यापिन, जो की डिजिटल प्लाटफॉर्म के माध्यम से पहुचेगा 70 करोड लोगों तक, जी हाँ, वो भी मात्र 1100 रुपे में वीडियो और 501 रुपे में स्क चुन्य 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 तीन नौ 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 पर कॉल भी कर सकते हैं, साथ ही हमें इमेल करने के लिए आप एजिटर.tni आवाज एटरेट जीमेल.com पर जा सकते हैं, आप हमें वाट्साप भी 7610866001 पर कर सकते हैं, तो इंतजार किस बात का, अभी वुकराय अपना विज् को भेजने का मामला दर्ज हुआ है, आरोपी युवक पीडिता की सौतेली मां का भांजा है, जिसने रिष्टे में छोटी बेहन के साथ ये हैवानियत की, शहर के नस्दीक ठाणी निवासी 14 साल की पीडिता दस्वी में पढ़ती है, उसके पिता की मौत हो चुकी है, अबरंदुश कर्म किया और मोबाइल से उसकी अशलील फोटो खीच करना बालिक को धमकी दी की, उसने आगे भी उसकी बात नहीं मानी, तो वह इन फोटो को वाइरल करके उसे बदनाम कर देगा एक चेनल जनता का, जनता के लिए जनता के द्वारा, ना तो किसी राजनेता की छत्र छाया, ना ही किसी बड़े घराने का धन, और ना ही किसी दल से गटबंदन, ताकि चेनल रहें निश्पक्ष, निर्भिक और बेवाग, बन सेके जन जन की आवाज, क्या आप देगे हमा इस टीवी चेनल पर किसी भी परकार से अपनी भागीदारी चाते हैं, तो संपर्क करें, 7610-866-001, TNI आवाज, आपकी आवाज के साथ सरकार ने हाल ही में बजट घोल्षना में नए प्राइमरी स्कूल खोलने को लेकर अमल करना शुरू कर दिया है, इसके तहट प्रदेश में 27 नए सरकारी स्कूल खोलने को सरकार ने मंजज़ूरी देदी है, इसके तहट सीकर जिले में खंडेला और दातारामगड विधान स पंशायत में और खंडेला की जुगुलपूरा पंशायत की खडोलिया गाव में स्कूल खुलेंगे बता दें की सिक्षा मंत्री भी सीकर के लक्षमंगर विधायक गोविन सिंग डोटा सारा है। इस मामले में दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच में एफायर दर्च कराई है जिसमें जन प्रतिनी धियों के फोन टैप करने और उनकी छवी खराब करने का आरोप लगाया गया है। धारिवाल ने कहा था कि ओडियो मुख्यमंत्री के ओएजडी ने वाइरल किये थे। फिलहाल के लिए बस इतना ही बाकी देश और दुनियां की तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहें ट्नाई आवाज। कि आहे रहे वामड़ें टुनिया था ये सब्सक्थाने के टर उनकी बाम conquest लिएreno